राजस्थान की धरती शूरवीर राजपूतों की धरती रही है। यहाँ उदय सिंह से लेकर महाराणा प्रताप तक एक से एक शूरवीर हुए हैं। आज हम ऐसे ही एक शूरवीर की कहानी लेकर आए हैं। इस शूरवीर की एक आंख, एक हाथ और एक पैर नहीं था, लेकिन फिर भी जब उसने युद्ध लड़ा तो babur के भी पैर उखड़ गए थे। उसके सैनिकों ने जीतने की उम्मीद तक छोड़ दी थी। आज मैं आपको सुनाने वाला हूं मेवाड़ के महान राजा राणा सांगा की कहानी, जिन्होंने मुगल बादशाह babur के खिलाफ पूरे राजपुताने को एक कर दिया था। राणा सांगा के बारे में कहा जाता है कि वो जहां भी लड़ाई लड़ते थे वहां अपने दुश्मन को रौंद देते थे। लेकिन ऐसे महान लड़ाके की मौत कुछ ऐसे हुई कि आपको यकीन भी नहीं होगा। इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि अपना इतिहास नहीं जानोगे तो खुद को कैसे पहचानोगे। नमस्कार, मेरा नाम है सिद्धार्थ सिंह और आप देख रहे हैं history connect. ये बात है साल चौदह सौ बयासी की। तब मेवाड़ में सिसोदिया राजपूत राज करते थे। अप्रैल की बारहवीं तारीख को राणा रायमल के तीसरे बेटे का जन्म हुआ। नाम रखा गया राणा संग्राम सिंह। बाद में लोग उन्हें राणा सांगा कहने लगे। राणा जब थोड़े बड़े हुए तो एक ज्योतिषी ने भविष्यवाणी की कि आगे चलकर सांगा मेवाड़ की गद्दी को संभालेंगे। इस भविष्यवाणी की वजह से उनके बाकी दोनों भाइयों ने राणा के खिलाफ युद्ध छेड़ दिया। इस लड़ाई में उनकी एक आंख चली गई। उन्होंने मेवाड़ को छोड़ दिया और अजमेर चले गए। अपने भाइयों की मौत के बाद वो वापस मेवाड़ आए और साल पंद्रह सौ नौ में उन्होंने मेवाड़ की गद्दी संभाली। अपने शासनकाल में राणा सांगा ने राजपूतों को एक किया और अपनी शक्ति बढ़ाई। चित्तौड़ उनकी राजधानी हुआ करती थी। कहा जाता है कि उन्होंने सौ से भी ज्यादा लड़ाइयां लड़ी थीं, जिसके चलते उनके शरीर पर अस्सी घाव हो गए थे। एक हाथ कट गया था और एक पैर ने भी काम करना बंद कर दिया था। अब अगर राणा के मुख्य युद्धों की बात करूं तो उनका मेन दुश्मन था इब्राहिम लोदी, जो कि आगरा की गद्दी पर बैठा था। दोनों ही शासक अपनी अपनी सीमा बढ़ाना चाहते थे, इसलिए दोनों के बीच में युद्ध हुए। साल पंद्रह सौ सत्रह में खतौली के युद्ध में लोदी को बुरी तरह से राणा सांगा से हार मिली। फिर साल पंद्रह सौ अठारह में धौलपुर में लोदी दोबारा बुरी तरह हारा। यह युद्ध चित्तौड़ से करीब करीब चार सौ पचास किलोमीटर दूर लड़े गए थे और लोदी की राजधानी आगरा के बिल्कुल पास लड़े गए, लेकिन फिर भी राणा लोदी को हरा नहीं पाया था। इसीलिए इन जीतों की वजह से राजपूतों के बीच में राणा का कद काफी बढ़ गया था। इसके बाद आता है साल पंद्रह सौ सत्ताईस, जब babur ने पानीपत की जंग में इब्राहिम लोदी को हराकर आगरा पर कब्जा कर लिया। babur को राणा सांगा और अफगानों से खतरा था। उसे लगा कि अफगानों से खतरा ज्यादा है, इसलिए उसने अपने बेटे हुमायूं को अफगानों के पास लड़ने भेज दिया। लेकिन तब तक राणा भी राजपूतों को इकट्ठा करके आगरे पर चढ़ाई की तैयारी कर चुके थे। जैसे ही खबर मिली, babur ने भी हुमायूं को वापस बुला लिया और अपने आसपास के जो भी मजबूत किले थे उनको जीतने का प्लान बनाया। इन्हीं में से एक किला पड़ता था बयाना का किला।
बाबर ने किले के मालिक निजाम खान से समझौते की कोशिश की, लेकिन निजाम खान ने तो पहले ही राणा सांगा से संधि कर ली थी। फिर आती है इक्कीस फरवरी पंद्रह सौ सत्ताईस, जब बयाना में बाबर और राणा सांगा की सेनाएं आपस में टकराई। इस जंग में बाबर की सेना हारी और उन्हें वापस आगरा लौटना पड़ा। यह लड़ाई बहुत भयानक थी। बाबरनामा में बाबर ने खुद लिखा कि काफिरों ने वो भयंकर युद्ध किया कि मुगल सेना का मनोबल टूट गया, वो घबरा गए थे। बाबर को इतनी बुरी हार मिली थी कि उसकी सेना ने लड़ाई लड़ने से पीछे हटना शुरू कर दिया था। वहीं दूसरी तरफ राजपूतों के हौसले जो थे वो आसमान पर पहुंच गए थे। सारे राजपूत राजा एक होने लगे थे। इसी बीच महमूद लोदी, जो सिकंदर लोदी का बेटा था, उसने भी राणा का साथ दिया। इतिहासकार मानते हैं कि राणा सांगा बाबर को एक आतियाई और विदेशी आक्रांता मानते थे और साथ ही वो दिल्ली और आगरा को जीतकर अपनी रियासत बढ़ाना चाहते थे। खैर, उधर मैदान छोड़ती सेना में जोश भरने के लिए बाबर ने धर्म का सहारा लिया। उसने शराब के प्यालों को तोड़कर सारी शराब बहा दी और ऐलान किया कि राजपूतों का साथ देने वाला हर अफगान काफिर और गद्दार है, और कुरान पर हाथ रखकर उसने सबसे अहद उठवाया कि कोई भी शराब की एक बूंद को भी नहीं छुएगा, इस्लाम में ऐसा करना हराम है। बाबरनामा में बाबर ने इस बारे में लिखा कि इस प्रोपेगेंडा का सेना पर अच्छा असर हुआ और दुश्मनों को भी लगा कि वो संजीदा है। फिर आती है तारीख सोलह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस, जब खानवा के मैदान पर दोनों सेनाओं का आमना सामना हुआ। बाबरनामा की माने तो राणा सांगा की सेना में दो लाख सैनिक थे। हालांकि कुछ इतिहासकार इसे चालीस हजार से एक लाख के बीच बताते हैं, लेकिन इस नंबर को अगर छोड़ दें तो सभी ये मानते हैं कि राणा सांगा की सेना काफी बड़ी थी बाबर की सेना से। अब राणा की जो सेना बड़ी थी उसको देखते हुए बाबर ने डिफेंसिव होकर अपनी फेमस तुलुगमा की रणनीति अपनाई। इस रणनीति के तहत सेना तीन हिस्सों में बांटी गई। देखिए, राजपूत जो थे वो आमने सामने की लड़ाई में उनको महारत हासिल थी, लेकिन तुलुगमा पद्धति में सेना लेफ्ट, राइट और सेंटर से अटैक करती थी। लेफ्ट और राइट विंग को भी फॉरवर्ड और रियर डिवीजन में बांटा जाता था, यानी आगे और पीछे दो हिस्से। सेंटर डिवीजन के आगे की लाइन में मजबूत लोहे की बेड़ियों से आपस में बांधकर बैलगाड़ियां खड़ी की जाती थी ताकि हमला होने पर वो भाग न जाएं। इन बैलगाड़ियों के बीच में सिर्फ इतनी जगह होती थी कि दो घुड़सवार सैनिक एक साथ निकल सके। इस पंक्ति के ठीक पीछे तोपखाना होता था जो कि बैलगाड़ियों से सुरक्षित रहता था। फिर बाएं और दाएं फ्लैंक पर माहिर तीरंदाज हुआ करते थे। अब जब जंग शुरू हुई तो राणा सांगा ने ट्रेडिशनल तरीके से सामने से अटैक किया, लेकिन मुगल तोपों के चलते उनकी सेना को बहुत नुकसान उठाना पड़ा। तब तक भारत में तोपों के बारे में ज्यादा किसी को जानकारी थी नहीं, उनके लिए बहुत नया हथियार था। राजपूत सेना घोड़ों और हाथियों के बल पर लड़ रही थी, लेकिन मुगल सेना के मजबूत डिफेंसिव फॉर्मेशन के चलते वो सामने से अटैक नहीं कर पा रहे थे। उसकी तुलुगमा पद्धति से राणा को बहुत नुकसान पहुंचा।
लेकिन राजपूत सेना अगर बढ़त नहीं हासिल कर पाई तो उन्होंने मुगलों की तुलुगमा रणनीति को भी कामयाब नहीं होने दिया। जैसे ही मुगल घुड़सवार अटैक करने आते, राजपूत सेना भी उतनी ही तेजी से उन्हें पीछे खदेड़ देती। दोपहर तक लड़ाई बराबर की थी, लेकिन इसी टाइम पर एक धोखा हुआ। राणा की सेना में शामिल राजा शिलादित्य, जिन्हें सिलहड़ी तोमर के नाम से जाना जाता था, वो अपनी तीस हजार की घुड़सवार सेना लेकर babur की सेना में जा मिले। इस धोखाधड़ी से राणा हैरान रह गए और उन्हें अपनी योजना बदलनी पड़ी। इसी हेरफेर में एक गोली आई और राणा को लगी और वो बेहोश होकर जमीन पर गिर गए। जब राणा सांगा को हाथी पर नहीं देखा तो राजपूत सेना में हड़बड़ी मच गई। लगभग एक घंटे तक सेना को समझ नहीं आया कि राणा गए कहां। तब झाला के सरदार अज्जा ने राणा की जगह ली और उनका भेष धरकर लड़ने लगे। लेकिन अज्जा के पास राणा सांगा जितना युद्ध कौशल नहीं था। मौका देखकर babur ने अपनी सेना को सीधे राजपूतों से भिड़ने को कहा। इससे राजपूत सेना को पीछे खदेड़ दिया गया। फिर इसके बाद राजपूत सरदारों ने आगे बढ़ने की कोशिश की, लेकिन गोलियों के आगे वो टिक नहीं पाए। राणा को जंग की जमीन से दूर ले जाया गया, लेकिन जंग में उनकी हार हो चुकी थी। सांगा को इस लड़ाई के बाद जंगलों में छिपना पड़ा। वो एक और बार जंग के मैदान में जाने की तैयारी कर रहे थे, लेकिन उनके बाकी सरदार इसके खिलाफ थे। babur के खिलाफ दोबारा लड़ना उन्हें खुदकुशी लग रहा था, इसलिए उनके ही साथियों ने उन्हें जहर दे दिया। तीस जनवरी पंद्रह सौ अट्ठाईस को राणा सांगा की मृत्यु हो गई। इस तरह राजपूतों को बाहरी आक्रमणकारियों के खिलाफ एकजुट करने की सांगा की मुहिम फेल हो गई, जो उसके बाद फिर कभी पूरी नहीं हो पाई। तो दोस्तों, ये थी कहानी राजपूत शूरवीर राणा सांगा की। आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और ऐसी तमाम इंटरेस्टिंग कहानियों के लिए history connect को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।